प्रियंका चोप्रा की जिंदगी तो 3-4 बार बदली गई होगी मिस इंडिया बनने के बाद प्रियंका चोप्रा को अपना पहला मेजर रोल मिला साल 2003 में अक्षे कुमार स्टारर फिल्म अन्दाज में फिल्म सूपर हिट रही और अक्षे और प्रियंगा की जोड़ी को लोगों ने खूब सराहा अक्षे उस समय अल्रेडी मैरिट थे लेकिन इसके बावजूद अक्षे और प्रियंगा पे धड़क साथ गूमते नजर आते थे अक्षे ने प्रियंगा के साथ और भी हिट फिल्मों में काम किया जैसे की एतरास और मुझे शादी करोगी लेकिन फिर प्रियंगा चोपरा का उनके सेकेटरी प्रकाश जाजू से पंगा हो गया और जाजुने गुस्से में आके प्रियंका चोपडा का टेलीफोन बिल एक अकबार में छपफा दिया इसमें पता चला कि प्रियंका के फोन से अक्षे को दिन के तकरीबन 20 कॉल जाते थे इस बात से अक्षे की वाइफ ट्विंकल बहुत अपसेथ हुई और उन्होंने अक्षे को प्रियंका के साथ सबी तालोग खतम करने का आदेश दिया प्रियंका तनहा और अकेली हो गई और तभी उनकी लाइफ में एंट्री मारी हर्मन बावेजा ने जी हाँ वो ही पूर मैंज रितेख हर्मन आपको यादे वो कौन है? कमाल है है द पॉइंट इस कि प्रियंका एन हर्मन स्टार्टेड डेटिंग और इसी दोरान उन दोनोंने साथ में लाव स्चोरी 2050 और वाट्स और राशी जैसी मास्टर पीसेज में काम किया फिल्मों की ही तरह इन दोनों का रिलेशन्चिप भी नहीं चला प्रियंका का अगला रिलेशन्चिप शुरू हुआ साल 2009 में शाहिद कपूर के साथ दोनों मिशाल भारतवाज की फिल्म कमीने में साथ काम कर रहे थे बस मिले एक आदा किसिंग सीन्स किये और प्यार हो गया वैसे प्रियंका और शाहिद उन दिनों एक दूसरे के पडोस में ही रहते थे लगता है इन दोनों ने लव दाए नेबर के कॉंसेप्ट को बहुत सीरिसली ले लिया था हाला कि शाहिद और प्रियंका ने कभी अपने रिलेशनशिप को पब्लीकली अक्नॉलेज नहीं किया लेकिन ये तो अव्वियस था कि दोनों के बीच क्या चल रहा है साल 2012 में ही प्रियंका के घर पर इंकम टैक्स की रेट बड़ी और इंकम टैक्स ओफिशल्स ने बताया कि शाहिद कपूर प्रियंका के घर पर बॉक्सर शॉट्स पहन कर मौजूद थे लेकिन अफसोस कि ये रिलेशन भी नहीं चला और किसी को भी इसकी वज़ा नहीं पता वैसे प्रियंका को शादे शुदा मर्द कितने पसंद हैं इस बाद का अंदाजा लगाया जा सकता है क्योंकि इसके बाद प्रियंका और शारुख खान के अफैर के चर्चे आम हो गए बात इतनी बिगड़ गई कि शारुक की वाइफ कौरी ने शारुक को प्रियंका से दूर रहने के लिए कहा बिल्कुल जैसे ट्विंकल ने खाता वैसे ही फिलाल प्रियंका सिंगल है और इसी लिए उनके दिवानों की उमीदे बनी हुई है उनकी आगे की जिन्दकी कित्ती रंगीन रहती है ये देखना दिल्चस्प होगा देखते रहे ये ये जवानी है दिवानी ओनली ओन पॉलिवूर मसाला